नमः संस्कृताय मित्रों, मैं Dr Tanvi Singh अपने channel Eternal Edusense classes for Sanskrit में एक बार फिर आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम मेघदूतम् को लेकर उपस्थित हुए हैं और आज की क्लास में हम मेघदूतम् में पूर्वमेघ को संपूर्ण देखेंगे, इसका संस्कृत मूल पाठ और इसका हिंदी अनुवाद। इसके पहले मैंने TGT के सारे ग्रंथों का संस्कृत मूल पाठ और उसका हिंदी अनुवाद अपने चैनल के माध्यम से अपलोड कर दिया है। आज हम मेघदूतम् को लेकर उपस्थित हुए हैं, तो आप लोग उन सभी ग्रंथों को देख लीजिएगा। मैंने कादम्बरी का सुकनासोपदेश, शिवराज विजयम प्रथम निश्वास, किरातार्जुनीयम प्रथम सर्ग, उत्तरामचरितम तृतीय अंक, अभिज्ञान शाकुंतलम चतुर्थ अंक, इन सभी का वीडियो अपने चैनल पे अपलोड कर दिया है। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल पे बहुत सारे वीडियो अपलोड कर दिए गए हैं जो आपके संस्कृत विषय के एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होंगे। उसमें मैराथन प्रश्नोत्तरी के भी बहुत सारे वीडियो है। अगर आप हमारे चैनल पे जुड़ते हैं या आप हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर जरूर देखें कि आपके काम का जो भी वीडियो हो वो सभी वहां पर मिल जाएगा। तो उसी क्रम में आज हम मेघदूतम् को लेकर उपस्थित हुए हैं और हम सबसे पहले पूर्वमेघ को देखेंगे। तो जैसा कि मैं कोई भी ग्रंथ स्टार्ट करने के पहले उस ग्रंथ का सामान्य परिचय जरूर दे देती हूँ। और मैंने मेघदूतम् का एक दो वीडियो अपने चैनल पे पहले से अपलोड कर दिया है, जिसमें मैंने महाकवि कालिदास का परिचय पे एक वीडियो बनाया है। उसके अलावा मेघदूतम् का सामान्य परिचय, जहाँ पे मैंने मंगलाचरण के बारे में बहुत कुछ बताया है और मेघदूतम् की पूरी कहानी वहाँ पे बताई है, उससे बनने वाले प्रश्नों को भी बताया है। तो आप उस वीडियो को देख के तब इस वीडियो को देखेंगे तो आपकी तैयारी पूरी हो जाएगी। हर तरह से बनने वाले प्रश्न आपके सामने एग्जाम में दिखने लगेंगे। तो फिर भी किसी भी ग्रंथ को शुरू करने के पहले हमको सबसे पहले उसकी थोड़ी सामान्य जानकारी होनी चाहिए। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सामान्य परिचय देकर आगे बढ़ जाऊंगी। डिटेल वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में चले जाइएगा या मैं बेल आइकन में भी दे दूंगी उस वीडियो को, तो वहां से भी आप देख सकते हैं।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मेघदूतम का परिचय। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि मेघदूतम महाकवि कालिदास की रचना है। ये खंडकाव्य और गीति काव्य में आता है। दो भागों पूर्व मेघ और उत्तर मेघ में ये विभक्त है। इसमें प्रधान रस विप्रलंब श्रृंगार है। छंद पूरे मेघदूतम में मंदा क्रांता छंद का प्रयोग है। मेघदूतम की रीति वैदर्भी रीति है और इसका उपजीव्य कथानक ब्रह्म वैवर्त पुराण से एवं दूत की कल्पना वाल्मीकि रामायण से ली गई है। नायक यक्ष हेममाली ब्रह्म वैवर्त पुराण के अनुसार और नायिका यक्षिणी विशालाक्षी। कथानक है दूत काव्य के रूप में एक गीत काव्य है जिसमें एक यक्ष का विरह वर्णित है। पचास से अधिक Sanskrit टीकाएं हैं इस पे, जिसमें मल्लीनाथ की संजीवनी टीका महत्वपूर्ण है। बाकी मैंने बहुत सारी चीजें बता दी थी। तो सबसे पहले जो है हमें किसी भी ग्रंथ को शुरू करने के पहले सबसे पहले हम उसका मंगलाचरण देखते हैं और ये मेघदूतम के पूर्व मेघ का पहला श्लोक भी है। तो चलिए हम शुरू करते हैं पूर्व मेघ से। तो सबसे पहले मंगलाचरण से स्टार्ट करेंगे। तो अब आपको बस संस्कृत मूल पाठ सुनने सु, सुनना है और उसका अर्थ देखते चलना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला श्लोक है, कश्चित् कांता विरह गुरुणा स्वाधिकारात् प्रमत्तः सापेनास्तंगमित महिमा वर्ष भोग्येण भर्तु यक्षश्चक्रे जनक तनया स्नान पुण्योदकेषु स्निग्ध छाया तरसु वसतिम रामगिर्याश्रमेषु। तो इसका अर्थ होगा, अपने कार्य से असावधान, प्रिया के विरह से दुःसह एक वर्ष तक भोगने वाले स्वामी के साप से नष्ट महिमा वाला कोई यक्ष जनक की पुत्री के स्नान से पवित्र जल वाले घने छाया वाले वृक्षों से युक्त रामगिरी पर्वत के आश्रमों में निवास करता था।
तो देखिए, सबसे पहला इस श्लोक से क्या प्रश्न बन सकता है ये आपको पता होना चाहिए, चूंकि मेघदूतम का मंगलाचरण भी है। तो सबसे पहला क्वेश्चन कि मेघदूतम का मंगलाचरण किस प्रकार का है? तो मेघदूतम का जो मंगलाचरण है वो वस्तु निर्देशात्मक मंगलाचरण है। इसमें मंदाक्रांता छंद का प्रयोग है। यक्ष को कितने दिनों का शाप मिला था? एक साल का। यक्ष को किसने शाप दिया था? यक्षों के स्वामी कुबेर ने। यक्ष को शाप देने का कारण क्या था? अपने कार्यों से असावधानी के कारण। कश्चित शब्द किसके लिए आया है? यक्ष के लिए। रामगिरी आश्रम किसके स्नान करने से पवित्र हो गया था? जनक तनया सीता के। यक्ष को शाप देने की तिथि क्या थी? देवोत्थान एकादशी। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पे वस्तु निर्देशात्मक मंगलाचरण है। ठीक है, तो आप लोग इसको देख लीजिएगा। अब हम बढ़ते हैं दूसरे श्लोक की तरफ। तस्मिन्नद्रौ कतिचिद बला विप्रयुक्तः सकामी नीत्वा मासान नीत्वा मासान कनकवलय भ्रंशरिक्त प्रकोष्ठः आषाढ़स्य प्रथम दिवसे मेघमाश्लिष्टं सानु मेघमाश्लिष्ट सानुं वप्रक्रीडा परिणत गजे प्रेक्षणीयं ददर्श। उस रामगिरी पर्वत पर प्रिया से वियुक्त स्वर्ण कंकण के गिरने से शून्य कलाई वाले कामुक उस यक्ष ने कुछ वर्ष बिताकर आषाढ़ के प्रथम दिन पर्वत की चोटी से सटे हुए वप्र क्रीड़ा करने में तिरछा दंत प्रहार करने वाले हाथी के सदृश दर्शनीय मेघ को देखा। ठीक है, तो आपको एक एक श्लोक का अर्थ मैं यहाँ पर बताते चल रही हूँ। अब अगला श्लोक है। ये सारे श्लोक में मंदाक्रांता छंद है, बताने की जरूरत नहीं है। मैंने आप लोगों से कहा है कि जैसे ही ये ग्रंथों का मूल पाठ हो जाएगा उसके बाद मैं एक छंद पे वीडियो ला दूंगी। जितना भी आप लोग छंद आते जा रहा है उसका लक्षण पूछ देता है, तो वहां से आप लोग देख लेंगे। तो आपको याद करने की जरूरत तो है नहीं कि आपको वहां पे टिक ही लगाना है, तो आप उस वीडियो को दो तीन बार देख लेंगे तो एग्जाम में क्लिक कर जाएगा। अगला है, तस्य स्थित्वा कथमपि पुरः कौतुकाधान हेतो रंतर्वाष्प रंतर्वाष्प।
पुष्पश्चरमनुचरो राजराजस्य दध्यौ मेघालोके भवति सुखिनो अप्यन्यथा वृत्तिचेतः कंठाश्लेष प्रणयिनी जने किम पुनर्दूर संस्थे। कुबेर के भृत्य ने आंसुओं को रोककर उत्कंठा को उत्पन्न करने वाले उस मेघ के सम्मुख प्रयत्न पूर्वक खड़ा होकर बहुत देर तक चिंता की कि जब मेघ का दर्शन हो जाता है तब प्रिया युक्त पुरुष का चित्त भी विकृत हो जाता है, तो प्रियालिंगन के इच्छुक की अवस्था का प्रिया से दूर रहने पर क्या कहना। यहाँ पर यक्षों के राजा कुबेर का सेवक आंखों के अंदर ही अंदर आंसुओं को रोके हुए उत्कंठा को उत्पन्न करने वाले उस मेघ के सामने किसी प्रकार ठहर कर देर तक सोचता रहा। मेघ के दर्शन होने पर सुखी व्यक्ति का भी चित्त दूसरे प्रकार की वृत्ति वाला चंचल हो जाता है। फिर कंठ के आलिंगन के इच्छुक जन प्रिया के दूर स्थित होने पर तो कहना ही क्या। अगला श्लोक देख लेते हैं। प्रत्यासन्ने नभसि दयिता जीविता लंबनार्थी जीमूतेन स्वकुशलमयी हारयिष्यन् प्रवृत्तिं सप्रत्यग्रयि कुटज कुसुमयि कल्पितार्घाय तस्मै प्रीतः प्रीति प्रमुख वचनम स्वागतम व्याजहार। श्रावण मास के निकट आने पर प्रिया के जीवन को सहारा देने की इच्छुक उस यक्ष ने मेघ द्वारा अपने कुशलमय समाचार को भेजने की इच्छा से तत्काल तोड़े गए ताजे कुटज के पुष्प से अर्घ सामग्री तैयार करके उस मेघ के लिए प्रसन्नता पूर्वक प्रणय भरे वचनों से स्वागत कहा। तो इस श्लोक में भी मंदाक्रांता छंद है, बार बार नहीं बताऊंगी, पूरे मेघदूतम में मंदाक्रांता छंद का प्रयोग है। अगला श्लोक देख लेते हैं। धूम ज्योतिः सलिल मरुताम सन्निपातः क्व मेघः संदेशार्था क्व पटुकर्णैः प्राणिभिः प्रापणीयाः औत्सुक्याद परिगणयन गुह्यकस्तम ययाचे कामार्ता ही प्रकृति कृपणाश्चेतना चेतनेषु। अर्थात धूम, अग्नि, जल और वायु का मिश्रण मेघ कहाँ और समस्त इन, समर्थ इंद्रियों वाले प्राणियों द्वारा भेजे जाने योग्य संदेश रूपी वस्तु कहाँ। इसका उत्कंठा के कारण विचार नहीं किया, क्योंकि काम पीड़ित चेतन और जड़ के विषय में स्वभाव से दीन होते हैं। देखिए, यहाँ पे एक प्रश्न बनता है कि मेघ कितने तत्वों के मिश्रण से बना है? तो मेघ चार तत्वों के मिश्रण से बना है, धुआं, अग्नि, जल और वायु। तो ये आपको ध्यान रखना है। अगला श्लोक है, जातम वंशे भुवन विदिते पुष्करावर्तकानां जानामि त्वां प्रकृति पुरुषं कामरूपं मघोनः। तेनार्थित्वं त्वयि विधिवशाद दूरबन्धुगर्तोऽहं याञ्चामोघा वरमधिगुणे नाधमे लब्ध कामा। अर्थात हे मेघ, मैं तुमको संसार में प्रसिद्ध पुष्कर और आवर्तक मेघों के वंशों में उत्पन्न इंद्र का इच्छानुसार रूप धारण करने वाला प्रधान पुरुष जानता हूँ। इसलिए दैव योग से दूर स्थित बंधु वाला मैं तुम्हारे विषय में याचकत्व को प्राप्त हुआ हूँ। अधिक गुण वाले से की गई याचना निष्फल होने पर भी अच्छी है, परंतु निर्गुण नीच से की गई याचना सफल कामना वाली भी अच्छी नहीं है। तो यहाँ पे एक प्रश्न बन जाता है कि यक्ष मेघ को किस कुल में उत्पन्न हुआ बताता है? तो पुष्कर और आवर्तक कुल में। अब हम बढ़ते हैं अगले श्लोक की तरफ। संतप्तानां त्वमसि शरणं तत्पयोद प्रियायाः संदेशं मे हर धनपति क्रोध विश्लेषितस्य गंतव्या ते वसतिरलका नाम यक्षेश्वराणां बाह्योद्यान स्थित हरसीरश्चंद्रिकाध्यौत हर्म्या। अर्थात।
हे मेघ, तुम विरह पीड़ितों के रक्षक हो, इसलिए कुबेर के क्रोध से वियुक्त हुए मेरे संदेश को प्रिया के पास ले जाओ। तुम्हें बार बाहर के उद्यान में विद्यमान शिव के सिर पर स्थित चांदनी से उज्जवल महलों से युक्त अलका नाम वाली यक्षों के स्वामी कुबेर की नगरी जाना है। तो यहाँ पे एक प्रश्न बन जाता है कि अलका किसकी राजधानी है? तो अलका कुबेर की राजधानी है और ये कैलाश पर बसी मानी जाती है। तो ये सब आपको छोटी छोटी चीजें ध्यान रखनी है। अब हम आगे बढ़ते हैं। अगला श्लोक है, त्वामारूढ़म पवन पदवी मुदगृही तालकांताः प्रेक्षिष्यन्ते पथिक वनिताः प्रत्यया प्रत्ययादाश्वसत्यः कः सन्नद्धे विरह विधुरां त्वयुपेक्षेत जायां न स्यादन्यो अप्यहमिव जनो यः पराधीन वृत्ति। अर्थात वायु मार्ग में चढ़े हुए तुमको परदेश गए हुए व्यक्तियों की स्त्रियां पति के शीघ्र आगमन के विश्वास से आश्वस्त होकर बालों के अग्रभाग को ऊपर पकड़े हुए उत्कंठा से देखेंगी, क्योंकि तुम्हारे उमड़ने पर विरह से व्याकुल पत्नी की कौन उपेक्षा करेगा जो मेरे समान दूसरों के अधीन आजीविका वाला न हो। अब हम अगले श्लोक की तरफ बढ़ते हैं। ये सब में मंदाक्रांता छंद है। अगला श्लोक है, ताम चावश्यम दिवस गणना तत्परामेक पत्नी मव्यापन्ना मविहत गति गतिर्द्रक्ष्यसि भ्रातृजायाम आशाबन्धः कुसुम सदृशं प्रायशो हांगनानां सद्यः पाति प्रणयी हृदयं विप्रयोगे रुणद्धि। अर्थात एक मिनट।
ये वाला जो श्लोक है इसकी संख्या दस है, ठीक है, ये दसवां है, लेकिन इसको जब ये पहले आ गया है तो इसको ये बता देते हैं। और ये वाला जो श्लोक है मंदम मंदम, ये नौ है, ठीक है। चलिए इससे कुछ नहीं होता है, तो यहाँ पे हम देख लेते हैं। ताम चावश्यम दिवस गणना तत्परामेक पत्नी मव्यापन्याम विहत गतिर्द्रक्ष्यसि भ्रार्तिजायाम आशाबंधः कुसुम सदृशम प्रायशो हांगना नाम साध्यः पाति प्रणयी हृदयम विप्रयोगे रुणद्धि। अर्थात हे मेघ, अबाध गति वाले तुम दिन गिनने में लगी हुई उस पतिव्रता भाभी को अवश्य ही जीवित देखोगे, क्योंकि आशा का बंधन फूल के समान शीघ्र कुम्हलाने वाले स्त्रियों के प्रेमी हृदय को वियोग में प्रायः थामे रहता है। अब हम अगला श्लोक देख लेते हैं जिसकी संख्या नौ है। मंदम मंदम नुदति पवनस पव पवनाश्चानुकूलो यथा त्वां वामश्चायं नदति मधुरं चातकस्ते सगंधः। गर्भाधान क्षण परिचयान्नु गर्भाधान क्षण परिचयान्नुन मा बद्धमाला सेविष्यन्ते नयन सुभगम खे भवन्तः भवन्तं बलाका। मंदम मंदम नुदति पवना पवनाश्च पवनाश्चनुकूलो यथा त्वां वामश्चायं नदति मधुरं चातकस्ते सगंधः। गर्भाधान क्षण परिचयान्नून मा बद्धमाला सेविष्यन्ते नयन सुभगम खे भवन्तं बलाका।
अर्थात हे मेघ, अनुकूल वायु तुम्हें धीरे धीरे शुभ निमित्त बनकर जाने के लिए प्रेरित कर रहा है और चातक पक्षी तुम्हारे वाम भाग में रहकर गर्व के साथ सुमधुर कूजन कर रहा है। गर्भाधान के सुख में परिचय होने से पंक्तिबद्ध बगुलियां नयनों को सुंदर लगने वाला तुम्हारा आश्रय अवश्य लेंगी। अगला श्लोक है, कर्तुम यच्च प्रभवति मही मुक्षलीन मही मुक्षलिन ध्राम बंध्याम तच्छुत्वा ते श्रवण सुभगम गर्जितम मानसोत्काः आकैलासाद विषकिसलय छेद पाथेयवन्तः संपत्यस्यन्ते नभसि भवतो राजहंसाः सहायाः। अर्थात हे मेघ, जो पृथ्वी को कंदलिकाओं से युक्त कर सफल बना देने में समर्थ है, कानों को प्रिय लगने वाले तुम्हारे उस गर्जन को सुनकर मानसरोवर में जाने के लिए उत्कंठित मार्ग में खाने के लिए मृणाल के अग्रभाग के टुकड़ों को लिए हुए राजहंस आकाश में कैलाश पर्यंत तुम्हारे सहयात्री बनेंगे। अगला श्लोक है, आपृच्छस्व प्रिय सुख ममुं तुंगमालिंग्य शैलम वंध्यै पुंसा रघुपति पदैरंकितं मेखलासु काले काले भवति भवतो यस्य संयोगमेत्य स्नेह व्यक्तिश स्नेह व्यक्तिश्चीरविरहजं मुञ्चतो वाष्ममुष्णम। अर्थात हे मेघ, लोकाभिवंद्य श्री राम के चरण न्यास से मेखलाओं में चिन्हित उन्नत प्रिय मित्र इस चित्रकूट का आलिंगन करके यात्रा के लिए उससे आज्ञा ले लो। प्रत्येक वर्षा काल में तुम्हारे संपर्क को पाकर चीर वियोग से उत्पन्न उष्ण वाष्प को छोड़ने से जिसके प्रेम की अभिव्यक्ति होती है।
अगला श्लोक है, मार्गम तावक शृणु कथय कथयत कथय तस्त्वत् प्रयाणानुरूपं संदेशं मे तदनु जलद श्रोष्यसि श्रोत्रपेयं खिन्नः खिन्नः शिखरीषु पदमन्यस्त गन्तासि यत्र क्षीणः क्षीणः परिलघुपयः स्रोतसां चोपभुज्य। अर्थात हे मेघ, अब मुझसे अपनी यात्रा के अनुकूल मार्ग को सुनो, तब श्रवण सुख कर मेरे संदेश को सुनना। जिस मार्ग में यात्रा के परिश्रम से थकावट का अनुभव हो, तो पर्वतों में पैर रखते हुए शरीर को छीड़ बनाकर निर्झरों के हल्के जल का उपभोग करके जाना। अगला श्लोक है, अद्रेह शृंगम हरति पवनः किम स्वीदित्युन्मुखीभिः मुखिभिर्दृष्टोस् दृष्टोत्साहश्चकित चकितं मुग्ध मुग्ध सिद्धांगनाभिः अस्थान अस्थानादस अस्थानादस्मात्सर सनिचुलादुत्पतोद पतोदङ्गमुखं ख दिग्नागानां पथि परिहरन स्थूल हस्तावलेपान। फिर से देख लीजिए। अद्रेह शृंगम हरति पवनः किम स्वीदित्युन्मुखिभिः दृष्टोत्साहश्चकित चकितं मुग्ध सिद्धा मुग्ध सिद्धांगनाभिः अस्था अस्थानादस्मात् सरस निचुलादुत्पतो पतोद अंकमुखः खम दिग्नागानां पथि परिहरन स्थूल हस्तावलेपान। अर्थात हे मेघ, अत्यधिक वेग से जाते हुए तुम्हारे उत्साह को देखकर ऊपर मुख की हुई सिद्धों की स्त्रियां वायु पर्वत की चोटी को उड़ाकर ले जा रहा है क्या? इस शंका से अत्यंत आश्चर्यचकित हो जाएगी। तुम आर्द्र स्थल वेतसों से परिपूर्ण इस आश्रम से आकाश मार्ग में दिग्गजों की बड़ी बड़ी सूंडों के आक्रमण से बचते हुए उत्तर की ओर मुख करके आकाश में उड़ जाओ। अगला श्लोक है, रत्नछाया व्यतिकर इव प्रेक्ष्य में प्रेक्ष्य मे तत्पुरस्सा तत्पुरस्ताद वाल्मीकि वाल्मीकिग्रात प्रभवति धनुष खंडमाखंडलस्य येन श्यामं वपुरतितरां कान्तिमापत् कान्तिमापत्यस्यते ते बर्हेणेव स्फुरितरुचिना गोपवेशस्य विष्णोः। रत्नछाया व्यतिकर इव प्रेक्ष्य मे तत्पुरस्ताद वाल्मी वाल्मीकि वाल्मीकाग्रात प्रभवति धनुषखंडमाखंडलस्य येन श्यामं वपुरतितरां कान्तिमापत्स्यते ते बर्हेणेव स्फुरितरुचिना गोपवेशस्य विष्णोः। अर्थात हे मेघ, पद्म राग आदि मणियों की प्रभा के सम्मिश्रण के समान दर्शनीय इंद्रधनुष का टुकड़ा सामने बाबी के अग्रभाग से निकल रहा है, जिससे श्याम रंग वाला तुम्हारा शरीर उज्जवल कांति वाले मोर पंख से गोप वेश को धारण करने वाले श्री कृष्ण के समान अत्यधिक शोभा को प्राप्त करेगा। अगला श्लोक है। त्वययायत्तं कृषिफलमिति भ्रूविलास भ्रूविलासानभिज्ञैः प्रीतिस्नग्धै प्रीतिस्नग्धैर्जनपदवधूलोचनैः पीयमानः सद्यः सीरोत कषणसुरभि क्षेत्रमारुह्य मालं किंचित पश्चाद वज्र लघु गतिर्भूय एवोत्तरेण। अर्थात हे मेघ, खेती का फल तुम्हारे अधीन है, अतः कटाक्ष हाव भाव से अपरिचित ग्रामीण स्त्रियों की आंखों से आदर पूर्वक देखे जाते हुए तुम तत्काल हल चलाए जाने से निकली सुगंधी से युक्त क्षेत्र कुछ पश्चिम दिशा में स्थित ऊंचे माल नामक प्रसिद्ध देश पर चढ़कर पुनः शीघ्र गति से उत्तर की ओर चले जाना। अगला श्लोक है, अगला श्लोक है, त्वामासार प्रशमी त्वामासार प्रशमी वनोपल्लवम त्वामासार प्रशमीत वनोपपलवम साधु मूर्ध्ना वक्षयत्यध्वश्रम परिगतं सानुमानाम्रकूटः न क्षुद्रोऽपि प्रथम सुकृतापेक्षया संश्रयाय प्राप्ते मित्रे भवति विमुखः किं पुनर्यथो किं पुनर्यस्तथोच्चे। अर्थात हे मेघ, आम्रकूट नामक पर्वत मूसलाधार वृष्टि से दावाग्नि को बुझाने वाले मार्ग के परिश्रम से थके हुए तुमको अपनी शिखर पर अवश्य धारण करेगा, क्योंकि कृपण भी आश्रय के लिए मित्र के आने पर पूर्व उपकारों का विचार करके मुंह नहीं मोड़ता है, तो उस प्रकार जो ऊंचा है उसका क्या कहना। अगला श्लोक है, छन्नोपांतः परिणत फल द्योतिभिः काननाम्रैः सत्त्वयारूढ़े सत्त्वयारूढ़े शिखरमचलं स्निग्धवेणीसवर्णे नूनं यास्यत्यमरमिथुन प्रेक्षणीयामवस्थां मध्ये श्यामः स्तन इव भुवः शेष विस्तार पांडुः। अर्थात हे मेघ, पके हुए फलों से सुशोभित, आम के वृक्षों से आच्छादित पार्श्व देश वाले आम्रकूट पर्वत पर स्निग्ध केशबंध के समान तुम जब चढ़ोगे तब वह पर्वत मध्य भाग में कृष्ण वर्ण तथा चारों तरफ पांडु रस पांडुरसा पृथ्वी के स्तन के समान होता हुआ देव दंपतियों से दर्शनीय अवस्था को प्राप्त होगा।
अगला श्लोक है, स्थित्वा तस्मिन् वनचर वधू भुक्तकुंचे मुहूर्तम तोयोत्सर्ग द्रुततर गति इस्तत्परम वर्त्म तृणः रेवा रेवां द्रक्ष्यस्युपल विषमे विंध्यपादे विशीर्णां भक्तिच्छेदैरिव विरचितां भूतिमंगे गजस्य। अर्थात हे मेघ, भीलों की स्त्रियों से उपभुक्त, लता गृहों से युक्त आम्रकूट पर्वत पर कुछ समय तक विश्राम कर, जल वर्षण कर, शीघ्रगामी बनकर आम्रकूट के वाद के मार्गों को पार कर तुम पत्थरों से उबड़ खाबड़ विंध्याचल के प्रांत में फैली हुई नर्मदा को हाथी के शरीर में रचना विशेषों से विनिर्मित श्रृंगार रेखा के समान देखोगे। अगला श्लोक है, तस्यास्तिक्तै तस्यास्तिक्तै तिक्तैर्वगनजम दैर्वार्सितं वान्तवृष्टिर्जम्बुकुञ्ज प्रतिहतरयं तोयमादाय गच्छैः अन्तः सारं धन तुलयितुं नानीलः सक्ष्यति त्वां रिक्तः सर्वो भवति ही लघु पूर्णता गौरवाय। तो ये जो लास्ट वाली लाइन है, रिक्तः सर्वो भवति लघु पूर्णता गौरवाय, ये सूक्ति के रूप में पूछ देता है। तो इस श्लोक का अर्थ हुआ, हे मेघ, तुम वहां पर वृष्टि करके जंगली हाथियों के मदों से सुगंधित, हे मेघ, तुम वहां पर वृष्टि करके जंगली हाथियों के मदों से सुगंधित तथा जामुनों के कुंजों से अवरुद्ध वेग वाले नर्मदा जल को लेकर जाओ। इस प्रकार भीतर से बलवान तुमको वायु आंदोलित नहीं कर सकेगा, क्योंकि सभी रिक्त पदार्थ हल्का होता है और पूर्णता गौरव के लिए होती है। अगला श्लोक है, नीपम दृष्ट्वा हरित कपिशम केसरैर केसरैर्धरूढैराविर्भूत प्रथम मुकुलां कंदलिश्चानुकच्छम जगद्ध्वारण्येष्वधिक सुरभि गंधमाघ्राय चोर्व्याः सारंगास्ते जललवमुचः सूचयिष्यन्ति मार्गम। अर्थात हे मेघ, हाथी आधे खिले हुए केसरों से हरे और कृष्ण लोहित वर्ण से युक्त स्थल कदम्ब पुष्प को देखकर दल दल में उत्पन्न हुए भूमि कदलियों के नए कुंग कुंगमलों को खाकर जंगलों में अधिक सुगंधित पृथ्वी के सुगंध को सूंघ कर जल बिंदुओं को बरसाने वाले तेरे मार्ग को सूचित करेंगे। अगला श्लोक है, अम्भो बिंदु ग्रहण चतुराश्चातकान वीक्षमाणाः श्रेणीभूताः परिगणनया निर्दिशन्तो बलाकाः त्वामासाद्य स्तनित समये मानयिष्यन्ति सिद्धा सोत्कम्पानि प्रिय सहचर प्रिय प्रिय सहचरी संभ्रमालिंगतानि। अर्थात हे मेघ, वर्षा के जल कणों का ग्रहण करने में चतुर चातकों को देखते हुए पंक्तिबद्ध बक पंक्ति को एक दो तीन इस प्रकार गिनकर हाथ से दिखाते हुए सिद्ध लोग तुम्हारे गर्जन के समय में कंप युक्त प्रिय सहचरियों के शीघ्रता पूर्वक किए गए आलिंगनों को प्राप्त कर तुम्हारा सम्मान करेंगे। अगला श्लोक है, उत्पश्यामि द्रुतमपि सखे मत्प्रियार्थम ईयाशो कालक्षेपं कुकुभसुरभौ पर्वते पर्वते ते शुक्लापांगे सजल सजलनयनैः स्वागतीकृत्य केकाः प्रत्युद्यातः कथमपि भवान् गन्तुपाशु गन्तुमाशु व्यवस्येत। अर्थात हे हे मित्र, मेरी प्रिया के पास शीघ्र जाने के लिए इच्छा करने पर भी कुटज पुष्पों से सुगंधित प्रत्येक पर्वत पर तुम्हारा कालक्षेप होगा। मैं ऐसी संभावना करता हूँ। आनंद्राश, आनंद अश्रुओं से परिपूर्ण नेत्र वाले मयूरों की केका वाणी से तुम्हारा स्वागत होने के बाद तुम किसी भी प्रकार वहां से शीघ्र जाने के लिए प्रयत्न करना। अगला श्लोक है, पांडुच्छायो पांडुच्छायो पवन वृत्तयः केतकैः शुचिभिन्नैः निर्डारंभैर्गृहवलीभुजामाकुल ग्रामचेत्याः त्वययासन्ने परिणतफलश्याम जम्बुवनान् वनान्ताः संपत् संपत्स्यन्ते कतिपय दिन स्थायी हंसा दशार्णा। अर्थात हे मेघ, तुम्हारे निकट आने पर दशार्ण नामक जनपद अग्रभाग मात्र खिले हुए कोरक वाले, केतकी कुसुमों से पीले रंग वाले, उद्यान की कांटेदार शाखा वाले, वृक्षों से बने वृक्षों से बने प्राचीरों प्राचीरों से युक्त, घर में दी गई वली को वली को खाने वाले कौवे आदि पक्षियों के द्वारा घोंसलों के निर्माण से संकीर्ण गांव के वृक्षों से युक्त, पके हुए फलों से श्याम वर्ण वाले, जामुनों के जंगलों के प्रांत भागों से संपन्न तथा कुछ दिन ही मात्र और ठहरने वाले हंसों से सुशोभित हो जाएंगे। अगला श्लोक है, तेषां दिक्षु प्रथित विदिशा लक्षणां राजधानीं गत्वा सद्यः फलम विकलं कामुकत्वस्य लब्धा तीरोपांत तीरोपांत स्तनित सुभगं पास्यसि स्वादु यस्मात् संभ्रूभंग मुखमिव पयो वेत्रवत्याश्चलोर्मि। अर्थात हे मेघ, दिशाओं में विदिशा नाम से प्रसिद्ध दशार्ण जनपद की राजधानी में पहुंचकर उसी क्षण तुम कामुकता के समग्र फल को प्राप्त कर लोगे, क्योंकि तुम वहां पर मधुर एवं तरंगित वेत्रवती नामक नदी के जल को भ्रू भ्रुकुटी युक्त नायिका के अधर के समान तट के प्रांत में गर्जन करने के साथ पान करोगे। अगला श्लोक है अगला श्लोक है नीचैराख्यम गिरिम धीव नीचैराख्यम गिरिमधि वसे वसेस्तत्र विश्राम हेतो स्तव विश्राम हेतो स्तवत संपर्कात् पुलकितमिव प्रौढ़पुष्पैः कदम्बैः यः पर्ण्य स्त्री रतिपरिमलोद्गारिभिः नगीराणा मुद्मानि प्रथयति शीलावेश्म भिर्योर्न वनानि। अर्थात हे मेघ, उस विदिशा में विश्राम करने के लिए खिले हुए पुष्प वाले कदम्ब वृक्षों से तुम्हारे संसर्ग के कारण रोमांचित हुए से नीचई नामक पर्वत पर ठहरना, जो वैश्याओं की रति क्रीड़ा में प्रयुक्त होने वाली सुगंधी को प्रकट करने वाली कंदराओं के द्वारा नगरवासियों के स्वच्छंद यौवन को प्रकट करता है। अगला श्लोक है, विश्रांतः सनवज्र वन नदी तीर जातानि सिंचन नुद्यानानां नवजल कर्णैर्यूथी काजलकानि गंडस्वेदा पनय नरुजाकलान्तकर्णोत्पलानां छायादानात् क्षणपरिचितः पुष्पलावी मुखानाम। अर्थार्थ, हे मेघ, तुम वहां विश्राम करके जंगल की नदियों के किनारों पर उत्पन्न उद्यानों के जूही की कलियों को नए जलकणों से सींचते हुए कपोलों पर आए हुए पसीनों को पसीने को पोंछने से उत्पन्न पीड़ा से जिनके कानों में लटकते हुए कमल मुरझा गए होंगे, फूलों को तोड़ने वाली उन स्त्रियों के मुखों के छाया प्रदान से क्षण भर परिचय प्राप्त करते हुए जाना। अगला श्लोक है, वक्रः पंथा यद्यपि भवतः प्रस्थितस्योत्तराशां सौधो सौधोत्संग प्रणय विमुखो मा स्म भूरुज्जयिन्याः विद्युद्याम स्फुरितचकितैस्तत्र पौरांगनानां लोलापांगैर्यदि न रमसे लोचनैर्वंचितो असि। अर्थार्थ, हे मेघ, उत्तर दिशा के लिए प्रस्थान करने वाले तुम्हारा मार्ग यद्यपि टेढ़ा होगा, तथापि तुम उज्जैनी के प्रसादों के ऊपरी भाग के परिचय करने से विमुख मत होना। वहां पर बिजली के चमकने से भयभीत चंचल कटाक्ष युक्त नगर वासियों की स्त्रियों की आंखों से क्रीड़ा नहीं करोगे तो तुम वंचित हो जाओगे। अगला श्लोक है, वीची क्षोभस्व नित विहग श्रेणी कांची गुणायाः सम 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 सरपनत्याः स्खलित सुभगम दर्शिता वर्तनाभे निर्विघ्न्यायाः पथि भव रसाभ्यंतरः सन्निपत्य। स्त्रीणामाद्य प्रणय वचनम विभ्रमो ही प्रियेषु। जो लास्ट वाली लाइन है कि स्त्रीणामाद्य प्रणय वचनम विभ्रमो ही प्रियेषु, ये भी सूक्ति के रूप में पूछ देता है कि कहाँ से ली गई है। तो इसका अर्थ होगा, हे मेघ, मार्ग में लहरों के चलने से शब्द करते हुए पक्षियों की पंक्ति जिसकी करधनी है, पत्थरों पर गिरने से मनोहरता के साथ बहने वाली तथा जल भंवर रूपी नाभि को दिखाने वाली उस निर्विघ्ना नामक नदी के पास आकर उसके रस को ग्रहण करना, क्योंकि स्त्रियों की प्रिय के प्रति विलास प्रदर्शन करना ही प्रथम प्रेम याचना है।
अगला श्लोक है, वेणीभूत प्रतनु सलिला सावतीतस्य सिंधु पांडुच्छाद्या तटरुहत रुभ्रंशी भिजीर्ण पर्णै सौभाग्यम ते सुभग विरहावस्थाया व्यज्यन्ति कार्श्यम एन त्यजति विधिना स त्वयि वोपपाद्यः। अर्थात हे मेघ, हे सौभाग्यशाली मेघ, वेणी के समान अत्यंत जल वाली, तीर में उत्पन्न हुए वृक्षों से गिरने वाले सूखे हुए पत्तों से पीला वर्ण वाली, अतएव विरह की दशा में उसका अतिक्रांत करने वाले तुम्हारे सौभाग्य को प्रकाशित करती हुई वह निर्विघ्ना नदी जिस विधि से कृशता को त्याग दे उस विधि को तुम्हें करना चाहिए। अगला श्लोक है, अगला श्लोक है, प्राप्यावंती नुदयन कथा को विद ग्राम वृद्धान पूर्वो दृष्टा मनुसरपुरीं श्री विशाला विशालां स्वल्पीभूते सुचरित फले स्व स्वर्गीणां गाम गतानां शेषै पुण्यैर्हृतमिव दिवः कांतिमत खंडमेकम। अर्थात हे मेघ, जहाँ के गांवों के वृद्ध पुरुष उदयन की कथाओं के जानकार हैं, ऐसी अवंती में पहुंचकर तुम पुण्य फल के क्षीण होने पर पृथ्वी पर आए हुए स्वर्ग का उपभोग करने वालों के अवशिष्ट पुण्यों से लाए गए उज्जवल स्वर्ग के एक टुकड़े की तरह पहले कही गई विशाल संपत्ति वाली उस उज्जैनी नगरी में जाना। अगला श्लोक है, दीर्घीकुर्वन पटु मदकलम कूजितम सारसानां प्रत्यूषेषु स्फुटित कमलामोद मैत्री कषायः यत्र स्त्रीणां हरति सुरतग्लां ग्लानि म अंगानुकूलः शिव प्रवातः प्रियतम इव प्रार्थना चाटुकारः। अर्थात हे मेघ, जिस उज्जैनी में प्रातः काल में प्रस्फुट और मद से अत्यंत मधुर सारसों की ध्वनि को फैलाता हुआ, विकसित कमलों के परिमल के संपर्क से सुगंधित, अंगों को सुख देने वाला क्षिप्रा नदी का पवन रति की प्रार्थना में खुशामद करने वाले प्रियतम के समान स्त्रियों की रति क्रीड़ा की थकावट को दूर कर देता है। तो अगला श्लोक है, हाराम स्ताराम स्तर लघुटीकान कोटिशः शंख सुक्तिः शस्प श्यामान मरकतमणि नुन्मयूख प्ररोहान दृष्ट्वा यस्या विपरिण रचितान विद्रुमाणां च भंगान संलक्ष्यन्ते सलिल निध यस्तोयमात्रा मात्रा वशेषाः। अर्थात हे मेघ, जिस उज्जैनी में बाजारों में फैलाए गए मध्य भाग में महारत्नों से सुसज्जित करोड़ों असली मुक्तावलियों को, शंखों और सीपियों को नए घास के समान हरे रंग वाली जिनकी किरणें ऊपर की ओर फैल रही हैं, ऐसे मरकत मणियों को तथा मूंगों के टुकड़ों को देखकर ऐसा मालूम पड़ता है मानो कि समुद्र में जल मात्र ही बाकी रह गया है। तो मैं बार बार यहाँ पे बता रही हूँ कि जितने भी श्लोक हैं सब में मंदाक्रांता छंद का प्रयोग है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। अब हम बढ़ते हैं अगले श्लोक की तरफ। अगला श्लोक है, प्रद्योतस्य प्रियदुहितरं वत्सराजो अत्र जह्ये हैमं तालद्रुमवन मभूदत्र तस्यैव राज्ञः अत्रोद्भ्रान्तः किल नलगिरः अत्रोद्भ्रान्तः किल नलगिरिः स्तंभमुत्पाट्य दर्पा दित्यागन्तून रमयति जनो यत्र बन्धुनभिज्ञः।
अर्थात हे मेघ, यहाँ पर वत्सराज ने राजा प्रद्योत की पुत्री का अपहरण किया था। यहीं पर प्रद्योत का सुनहरा ताल वृक्षों का वन था। इसी स्थान पर इंद्र के द्वारा दिया गया नलगिरी नामक प्रद्योत का हाथी मद से बंधन स्तंभ को उखाड़कर घूम रहा था। इस प्रकार से कथा का जानकार पुरुष दूसरे देश से आए हुए बंधुओं का मनोविनोद करता है। अगला श्लोक है अगला श्लोक है पत्र श्यामा दिनकर पत्र श्यामा दिनकर हस्यपर्धिनो यत्र वाहा शैलोदग्रास्त्वमिव करिणो वृष्टिमन्तः प्रभेदाद यो योधाग्रण्यः प्रतिदशमुखं संयुगे संस्थिवासः प्रत्यादिष्टाभरणरुचयश्चन्द्र हा सवर्णांके। अर्थात हे मेघ, जिस उज्जैनी में घोड़े पत्तों के समान वर्ण वाले और सूर्य के घोड़ों के साथ स्पर्धा करने वाले हैं, पर्वतों के समान ऊंचे हाथी मद गिरने से तुम्हारे समान वृष्टि करने वाले हैं तथा श्रेष्ठ योद्धा लोग युद्ध में रावण के सम्मुख स्थित होने वाले हैं एवं खड्ग के प्रहार के चिन्हों से आभूषण की कांति को भी तिरस्कृत करने वाले हैं। अगला श्लोक है अगला श्लोक है जलोदगीर्णै रूप चित वपुः केश संस्कार धूपैर बंधुप्रीत्या भवन शिखी भीर्दत्त नृत्योपहारः हमयेर्यश हम हम्येरश्वस्याः कुसुम सुरभिष्वध्वखेदं नयेथा लक्ष्मीं पश्यम ललित वनिता पाद रागांकितेषु। अर्थात हे मेघ, तुम खिड़कियों के मार्ग से निकले हुए स्त्रियों के केशों को सुगंधित करने वाले धूपों से परिपुष्ट शरीर होकर तथा बंधु प्रेम के कारण पालतू मयूरों के द्वारा नृत्य रूपी उपहार पाकर पुष्पों से सुगंधित तथा रमणियों के चरणों में लगी महावरों से चिन्हित धनियों के उज्जैनी की शोभा को देखते हुए मार्ग के क्लेश को दूर करना। ये सारे श्लोक में मंदाक्रांता छंद है, इसको आप लोग देखते चलिएगा। एक दिन मैं पूरा छंद का वीडियो बना दूंगी क्योंकि पूछ देता है कि किस छंद का लक्षण है। तो अगला श्लोक है, भर्तुः कंठच्छवि रीति गणैः सादरं वीक्ष्यमाणः पुण्यं यायास्त्री भुवन गुरोर्धाम चंडीश्वरस्य धूतोद्यानं कुवलय रजो गंधिभिर्गंधवत्या स्तोय क्रीडा निरत युवती स्नान तिक्तैर्मरुद्भिः। स्तोय क्रीडा निरत युवती स्नान तिक्तैर्मरुद्भिः। अर्थात हे मेघ, अपने स्वामी नीलकंठ के समान कांति वाले होने से उनके गणों के द्वारा आदर पूर्वक दे, देखे जाते हुए तुम कमलों के पराग से सुगंधित एवं जल क्रीड़ा करती हुई युवतियों के चंदन आदि पदार्थों से सुवासित गंधवती नाम की नदी के वायु से कंपित उद्यान वाले त्रिभुवन के पति चंडीश्वर के महाकाल नामक पवित्र स्थान को जाना। अब अगला श्लोक देख लीजिए। अगला श्लोक है, अप्यन्यस्मि अप्यन्यस्मिन् जलधर महाकालमासाद्य काले स्थातव्यं ते नयन विषयं यावदत्तेति भानु कुर्वन् संध्या बलिपटहतां शूलिनः श्लाघनीया मामन्द्राणां फलम विकलम लप्यसे गर्जिता नाम। अर्थात हे मेघ, संध्या के अतिरिक्त समय में तुम महाकाल के मंदिर में पहुंचोगे तो जब तक सूर्य आंखों से ओझल नहीं हो जाता है तब तक ठहरना। शिव की सायंकालिक पूजा के समय प्रशंसनीय नगाड़े के काम को संपादित करते हुए तुम अपने कुछ गंभीर गर्जनों के पूर्ण फल प्राप्त कर लेना। अब अगला श्लोक। अगला श्लोक है पद न्यासैः क्वणित रशनास्तत्र लीलावधूतैः रत्नछाया खचित बलि भिश्चामरैः क्लांत हस्ताः वैश्यास्तवतो नखपद सुखान प्राप्य वर्षाग्रबिंदु नामोक्ष्यन्ते त्वयि मधुकर श्रेणी दीर्घान कटाक्षान। अर्थात हे मेघ, सायंकालीन सायंकालिक पूजा के समय में चरण न्यासों से जिनकी मेखलाएं शब्द करती हैं, विलासपूर्वक मणिमय दंड वाले चवरों को डुलाने से जिनके हाथ थक गए हैं, ऐसी नर्तकियां तुमसे नखछत को सुख देने वाली वर्षा की पहली बूंदों को प्राप्त कर तुम पर भौरों की माला के समान लंबी कटाक्षों को फेंकेंगी। अगला श्लोक है पश्चादुच्चैर्भुजतरुवनम पश्चादुज्जै पश्चादुच्चैर्भुजतरुवनं मंडले नाभिलीनः सांध्यं तेजः प्रति नव जपा पुष्परक्तं दधानः नृत्यारंभे हर पशुपते राद्र नागाजिने जीनेक्षां सांतोदवेगस्ति मितनयनं दृष्टभक्तिर दृष्ट भक्तिर्भवान्याः। अर्थात हे मेघ, सायंकालीन पूजा के बाद शिव के नृत्य के आरंभ में नए जपा कुसुमों के समान सायंकालीन लाल प्रकाश को धारण करते हुए शिव के ऊंचे भुजाओं रूपी वृक्षों के अरण्य को वृत्ताकार से व्याप्त करते हुए गजासुर के चर्म को देखने से उत्पन्न भय से हट जाने से पार्वती के द्वारा निश्चल आंखों से देखी गई भक्ति, जिसकी ऐसे तुम गजासुर के आर्द्र चर्म को धारण करने की शिव जी को अभिलाषा को पूर्ण करना। अगला श्लोक है। अगला श्लोक है, गच्छन्तीनां रमण वसतिं योषितां तत्र नक्तं रुद्धालोके नरपति पथे सूची भेद्यैस्तमोभिः सौदामन्या कन कनक निकष स्निग्धया दर्शयोर्वी तोयोत्सर्ग स्तनित मुखरो मा स्म भूर्विकलवास्ताः। अर्थात हे मेघ, उज्जैनी में रात में प्रेमी के घर जाती हुई स्त्रियों को घने अंधकार के कारण राजमार्ग के न दिखाई देने पर कसौटी पर स्वर्ण रेखा के तेज के समान बिजली के द्वारा मार्ग को दिखाना, बरसने एवं गरजने के शब्द न करना, क्योंकि वे डरपोक होती हैं। अगला श्लोक है, ताम कस्याचिद भवन वल्लभौ सुप्त पारावतायां नीत्वा रात्रिं चिर विलसनात् खिन्न विद्युत्कलत्रः दृष्टे सूर्ये पुनरपि भवान् वाहयेद्वशेषं मंदायन्ते च न खलु सुहृदामभ्युपेतार्थकृत्याः। अर्थात हे मेघ, देर तक चमकते रहने के कारण थकी हुई बिजली रूपी पत्नी वाले तुम सोए हुए कबूतरों से युक्त किसी घर की छत पर उस रात को बिताकर सूर्योदय होने पर पुनः शेष मार्ग को पार करना, क्योंकि मित्रों के प्रयोजन को अंगीकृत करने वाले पुरुष विलंब नहीं करते हैं।
अगला श्लोक है, तस्मिन् काले नयन सलिलं योषितां खंडितानां शांतिनेयम प्रणयिभिरतो वर्त्म भानो स्त्ययजाशु प्रालेयास्त्रं कमलवदनात् सोऽपि हर्तुं नलिन्याः प्रत्यावृत्तस्त्वयि कररुधि स्यादन स्याद स्याद नल्पाभ्यसूयः। अर्थात हे मेघ, सूर्योदय के समय में प्रियतम खंडिता नायिकाओं के अश्रु पोंछते हैं, अतः तुम भी सूर्य के मार्ग को शीघ्र ही छोड़ देना। वह सूर्य भी पद्मिनी के कमल रूपी मुख से अस रूपी अश्रु को पोंछने के लिए आएगा, तब तुम्हारे द्वारा किरण रूपी हाथी के रोके जाने पर वह तुमसे अधिक विद्वेष करने लगेगा। अगला श्लोक है, गंभीरायाः पयसि सरितश्चेतसिव प्रसन्ने छायात्मापि प्रकृतिसुभगो लप लप्स्यते ते प्रवेशम तस्मादस्याः कुमुद विशदान्यर्हसि त्वं न ध्येयार्न मोघीकर्तुं चटुल शफरोद वर्तन प्रेक्षितानि। अर्थात हे मेघ, गंभीरा नदी के प्रसन्न चित्त रूप जल में स्वभाव से ही सुंदर तुम्हारा छाया शरीर भी प्रवेश को प्राप्त करेगा। इस कारण से इसके कुमुदों के समान उज्जवल और चंचल मछलियों के उल्लुंठन रूपी अवलोकनों को तुम धैर्यता से निष्फल करने के योग्य नहीं हो। अगला श्लोक है, तस्याः किंचित करधृतमिव प्राप्तवाणी वाणीरशाखं हृत्वा नीलं सलिलवसनं मुक्तरोधो नितम्बं प्रस्थानं ते कथमपि सखे लंबमानस्य भावी ज्ञाता स्वादो विवृत जघनां को विहातुम समर्थः। अर्थात हे मित्र मेघ, बेत की शाखाओं तक पहुंचे हुए और हाथ से कुछ पकड़े गए से तट रूप नितंब से खिसके हुए नील वर्ण युक्त गंभीरा से जल रूप वस्त्र को हटाकर ठहरते हुए तुम्हारा प्रस्थान कष्ट से होगा, क्योंकि रस का अनुभव किया हुआ कौन सा पुरुष उघरे जघन वाली स्त्री को छोड़ सकने में समर्थ होगा। अगला श्लोक है अगला श्लोक है त्वन्निश त्वन्निष्यन्दोच्छ्वसित वसुधा गंध संपर्क रम्यः श्रोतो रंध्र ध्वनित सुभगम दंतिभिः पीयमानः नीचैर्वास्यत्युप जिगमीषोर्देव पूर्वं गिरिं ते शीतो वायुः परिणमयिता काननोदुम्बराणाम। अर्थात हे मेघ, तुम्हारी वृष्टि से उच्छ्वसित, भूमि के गंध के संसर्ग से सुगंधित, नासिका रंध्र के कारण ध्वनि पूर्वक अच्छी तरह हाथियों के द्वारा सूंघा गया, वन के गूलरों को पकाने वाला शीतल पवन देवगिरी को जान जाने की इच्छा करने वाले तुम्हारे नीचे बहेगा। अगला श्लोक है, तत्र स्कंदम नियत वसितम वसतिम पुष्पमेघीकृतात्मा पुष्पासारैः स्नपयतु भवान व्योम गंगा जलाद्रैः रक्षा हेतोर्न वशशीभृता वासवीना चमूना मत्यादित्यम हुतवह मुखे संभृतम तद्वि तेजः। अर्थात हे मेघ, वहां नित्य निवास करने वाले, कार्तिकेय का फूलों की वृष्टि करने वाले मेघ के समान शरीर को धारण करते हुए आप आकाश गंगा के जल से भीगे हुए फूलों की वृष्टि से अभिषेक करें, क्योंकि वे इंद्र की सेनाओं की रक्षा के लिए शिव के द्वारा अग्नि के मुख में संचित सूर्य से भी अत्यधिक तेज है। अब अगला श्लोक।
अगला श्लोक है, ज्योतिर्लेखावलयी गलितम यस्य बहर्म भवानी पुत्र प्रेमणा कुवलय दल प्रापी कर्णे करोति धौतापांग हर शशिरुचा पावकेस्तम मयूरम पश्चाद पश्चाद ग्रहण गुरुभिर्गर्जितैर न नतर एथाह। अर्थात हे मेघ, ज्योति की मंडलाकार रेखा वाले गिरे हुए जिसके पंख को पार्वती पुत्र प्रेम से नील कमल के पात्रों पत्रों से शोभित अपने कान में धारण करती है, तुम शिव के सिर पर स्थित चंद्र की चंद्रिका से उज्जवल नेत्र प्रांतों से युक्त कार्तिकेय के उस मयूर को पुष्पों से अभिषेक के अनंतर देवगिरी की गुफाओं में प्रतिध्वनित होने से गंभीर अपने गर्जनों से नचाना। अगला श्लोक है, आराध्य आराध्यैनं शर सरवणभवं देवमुल्लंघिताध्वा सिद्धद्वन्द्वैर्जलकणभया द्विणीभिर्मुक्तमार्गः व्याल व्यालम्बेथाः सुरभि तनया लम्भजां मानयिष्यन् स्रोतो मूर्त्या भुवि परिणता रन्ति देवस्य कीर्तिम। अर्थार्थ, हे मेघ, शर जन्मा देव कार्तिकेय की आराधना करके तुम वीणाधारी सिद्ध दंपतियों के द्वारा जल बिंदुओं के स्पर्श के भय से तुम्हारा रास्ता छोड़ देने पर कुछ मार्ग पार कर गौओं के बलिदान से उत्पन्न पृथ्वी में प्रवाह रूप से परिणत रंति देव की कीर्ति रूप चर्मण्वती नदी का सत्कार करते हुए वहां उतर जाना। अब अगला श्लोक है, त्वया दातुम जलम वनते संगीर्णो वर्णचौरे तस्या सिंधो पृथुमपि तनु दूरभावात् प्रवाहं प्रेक्षिष्यन्ते गगनगतयो नूनमावर नूनमावजर्य दृष्टोरेकं मुक्तागुणमिव भुवः स्थूल मन स्थूल मध्येंद्र नीलम। अर्थात हे मेघ, कृष्ण के वर्ण को चुराने वाले तुम्हारे जल लेने के लिए झुकने पर, स्थूल होने पर भी दूरता के कारण सूक्ष्म रूप से प्रतीयमान उस चर्मण्वती नदी के प्रवाह को आकाश में विचरण करने वाले सिद्ध आदि दृष्टि को नीचे कर एक लड़ी वाली और मध्य में स्थूल इंद्र नीलमणि से युक्त पृथ्वी की मोतियों की माला के समान देखेंगे। अगला श्लोक है, तामुत्तीर्य व्रज परिचित भ्रूल ता विभ्रमाणाम पक्ष पक्ष्मोत्क्षेपादु परिविल सतकृष्णसार प्रभाणाम कुंदक्षेपा नुग मधुकर श्रीमुषा मात्मबिंबम पात्रीकुर्वन् दशपुरवधू नेत्र कौतूहला नाम। अर्थात हे मेघ, उस चर्मण्वती को पार करके तुम अपनी मूर्ति को भ्रूलता के विलासों से परिचित, पलकों को उठाने से ऊपर नील और रंग बिरंगी कांतियों से सुशोभित कुंद पुष्प पर इधर उधर घूमने वाली भौरों की शोभा को चुराने वाले दसपुर की स्त्रियों के नेत्रों की अभिलाषाओं को पात्र बनाते हुए जाना। अगला श्लोक है, ब्रह्मावर्तम जनपद मथच्छयया। ब्रह्मावर्तम जनपद मथच्छायया गाहमानः क्षेत्रं छत्रप्रधनपिशुनं कौरवं तद भजेथाः। राजन्यानां शितशरशतैर्यत्र गाण्डीवन्धन्वा धारापातैस्त्वमिव कमलान्यभ्यवर्षन्मुखानि। अर्थात हे मेघ, उसके बाद तुम ब्रह्मावर्त जनपद में छाया के द्वारा प्रवेश करते हुए यात्रियों के युद्ध की सूचना देने वाले प्रसिद्ध कुरुक्षेत्र को जाना, जिस कुरुक्षेत्र में गांडीवधारी अर्जुन ने क्षत्रियों के मुखों पर उसी प्रकार तीक्ष्ण बाणों की वृष्टि की थी, जिस प्रकार तुम कमलों पर मूसलाधार से वृष्टि करते हो।
अगला श्लोक है, हित्वा हालाम भीमतरसाम रेवती लोचनांकाम बंधुप्रीत्या समर विमुखो लांगली याशिषेवे कृत्वा तासाम भीगमपा सौम्य सरस्वती नामन्तः शुद्धस्वत्वमपि भविता वर्णमात्रेण कृष्णः। अर्थार्थ, हे मेघ, हे सौम्य मेघ, बांधव स्नेह के कारण युद्ध से विमुख बलराम जी ने अभिष्ट स्वाद वाली अपनी प्रिया रेवती के नेत्रों के प्रतिबिंब से चिन्हित मदिरा को छोड़कर जिस सरस्वती नदी के जल का सेवन किया था, तुम भी उसी सरस्वती के जल का सेवन करके निर्मल अंतःकरण वाला होकर रंग मात्र से ही काला हो जाओगे। अगला श्लोक है, तस्माद् गच्छेर नु कनखलम शैल राजावतीर्णां जह्योः कन्या जह्नो कन्यां सग सगर तनय स्वर्ग सोपान पंकितम गौरी वक्त्र भ्रुकुटी रचनां या वहस्येव फेनैः शंभोः केशग्रहणमकरो दिन्दु लग्नोर्मिहस्ता। अर्थात हे मेघ, तुम कुरुक्षेत्र से कनखल के समीप हिमालय से उतरती हुई सगर के पुत्रों के स्वर्गारोहण में सीढ़ी की भांति जह्नु की पुत्री जाह्नवी के पास जाना, जिसने पार्वती के मुख में स्थित भ्रूभंग को मानो फेनों से हंसकर तरंग रूप हाथों को चंद्रमा के ऊपर लगाती हुई शिव जी के केशों को पकड़ लिया है। अगला श्लोक है, तस्याः पातुम सुरगज इव व्योम्नि पाश्चार्धलंबी त्वं चेदच्छ स्फटिक विशदं तर्क एस्तिर्यगम्भः सम सम सरपत्न्या सरपाद भवतः स्रोतसि च छाययासौ स्याद स्थानोपगतय मुना संगमेवाभिरामा। अर्थात हे मेघ।
दिग्गज के समान आकाश में पिछले अर्ध भाग से लटकते हुए तुम जब टेढ़े होकर गंगा जी के स्वच्छ स्फटिक जैसे धवल जल को पीने का विचार करोगे, नब उसी क्षण प्रवाह में तुम्हारी छाया पड़ने के कारण वह गंगा प्रयाग से भिन्न स्थान में यमुना से मिली हुई की भांति सुहावनी प्रतीत होगी। अगला श्लोक है, आसीनानां सुरभितशीलं नाभिगन्धैर्मृगाणां तस्या एव प्रभवमचलं प्राप्य गौरं तुषारै वक्ष्यस्य ध्वश्रम विनयने तस्य शृंगे निषण्णः शोभां शुभ्र त्रिनय वृषोत्खात पंकोपमेयाम। अर्थात हे मेघ, बैठे हुए कस्तूरी मृगों की नाभि के गंधों से सुगंधित पत्थर वाले उस गंगा जी के उद्गम स्थल बर्फों से श्वेत हिमालय पर्वत पर पहुंचकर मार्ग खेद को दूर करने वाले उसके शिखर पर बैठे हुए तुम शिव जी के श्वेत शाण के द्वारा विदारित कीचड़ की भांति शोभा को धारण कर लोगे। अगला श्लोक है, तम चेद वायौ सरति सरल सरल स्कंध संघट्ट जन्मा बाधेतोल बाधेतोल्लकाक्ष पीत चमरी वाल भारो दवाग्निः अहर्यसेन शमयितुमलं वारिधारा सहस्रै रापन्ना रापन्नार्तिप्रशमनफलाः संपदो ह्युत्तमानाम। अर्थार्थ, हे मेघ, वायु के चलने पर देवदारू वृक्षों के तनों की रगड़ से उत्पन्न और चिंगारियों से चमरी गायों के केस समूह को जलाने वाली वन की आग उस हिमालय को पीड़ित करे जो तुम अपनी मूसलाधार वर्षा से उसे अच्छी तरह बुझा देना, क्योंकि श्रेष्ठ पुरुषों की संपत्तियाँ आपादग्रस्तों की पीड़ा के निवारण से ही फलवती होती हैं।
अगला श्लोक है, ये समरंभोत्पतन रभसा स्वांग भंगाय तस्मिन् मुक्ताध्वानं सपदि शर्भा लंघे लंघयेयुर्भवन्तं तान कुर्विथास्तु मूलकर का वृष्टपातावकीर्णान के वा न स्युः परिभव पदम निष्फलारंभ यत्ना। अर्थात हे मेघ, वहां क्रोधों से वेग पूर्वक उछलने वाले जो शरभ, उनके मार्ग को छोड़ देने वाले तुम्हें उसी क्षण अपने अंगों का विनाश करने के लिए अतिक्रामण अतिक्रामण करें। उन्हें तुम जोर से ओलों के वृष्टिपात से तितर बितर कर देना। निष्फल कर्म में प्रयास करने वाले कौन से ऐसे पुरुष हैं जो तिरस्कार के पात्र नहीं होंगे। अगला श्लोक है, तत्र व्यक्तम दृशदि चरण्यास तत्र व्यक्तम दृशदि चरण्यास समर्धेन्दुमौले शश्वत सिद्धै रूपचित बलिम भक्ति नम्रः परीयाः यस्मिन् दृष्टे कर्ण विगमा दूर्ध्वमुदधूत पापाः कल्पिष्यन्ते स्थिर गणपद प्राप्यते प्राप्तये श्रद्धानाम। अर्थात हे मेघ, तुम वहां शिला पर प्रकट सिद्धों के द्वारा निरंतर पूजित शिव जी के पद चिन्ह की भक्ति पूर्वक नम्र होकर प्रदक्षिणा करना, जिसके दर्शन से निष्पाप होकर श्रद्धालु जन शरीर त्यागने के बाद नित्य गणों के पद को प्राप्त करने के लिए समर्थ हो जाते हैं। अगला श्लोक है, शब्दायन्ते मधुर मनिलై शब्दायन्ते मधुर मनिलैः कीचकाः पूर्यमाणाः संयुक्ताभिस्त्रिपुरविजयो गीयते किन्नरीभिः। नि निह्रादस्ते मुरज इव चेत कंदरेषु ध्वनि स्यात् संगीतार्थो ननु पशुपतेस्तत्र भावी समग्रः। अर्थात हे मेघ, हवा से भरे हुए बांस मधुर शब्द करते हैं। संयुक्त होकर किन्नरों की स्त्रियां त्रिपुर विजय गाती हैं। कंदराओं में तुम्हारा गर्जन मृदंग के समान होगा तो वहां शिव जी का संगीत पूर्ण हो जाएगा। अगला श्लोक है, प्रालेयाद्रे रूप तटमतिक्रम्य तांस्तान विशेषान हंसद्वारं भृगुपति यशो वर्त्म यत क्रौञ्चरन्ध्रं तेनोदीची दिशमनुसरे स्तीर्य गायामशोभिः श्यामः पादो बलिनियमनाभ्युद्यतस्येव विष्णोः। अर्थात हे मेघ, हिमालय पर्वत के तट के समीप प्रसिद्ध प्रसिद्ध दर्शनीय पदार्थों का अतिक्रमण करके मानस सरोवर में जाने वाले हंसों के द्वारभूत परशुराम की कीर्ति के मार्ग स्वरूप क्रौंच पर्वत के छिद्र से बलि का बंधन करने के लिए प्रवृत्त विष्णु के कृष्ण वर्ण वाले चरण के समान टेढ़ा और विस्तृत से शोभित होते हुए तुम उत्तर दिशा की ओर चले जाओ। अगला श्लोक है, गत्वा चोर्ध्वं दशमुख भुजोच्छ वासित प्रस्थ संधे कैलासस्य त्रिदशवनिता दर्प दर्पण स्यातिथि स्याः शृंगोक्षायैः कुमुद विष कुमुद विषदैर्यो वितत्य स्थितः खं राशिभूतः प्रतिदिनमिव त्र्यंबकस्याट्टहासः। अर्थात हे मेघ, क्रौंच बिल से निकलने के बाद ऊपर जाकर तुम रावण की भुजाओं से दलित सानुबंध वाले देवांगनाओं के लिए दर्पण के समान कैलाश पर्वत का अतिथि बनना, जो कुमुदों के समान श्वेत ऊंचे शिखरों से आकाश को व्याप्त कर प्रतिदिन शिव जी के पूंजीभूत अट्टहास के समान विद्यमान हैं।
अगला अगला श्लोक है, उत पश्यामि त्वयि तटगते स्निग्ध भिन्नांजनाभे सद्यः कृत द्वि द्विर्ददश नच्छेद गौरस्य तस्य शोभामद्रेः स्तमि तनय शोभामद्रे शोभामद्रे स्तमित नयन प्रेक्षणीयाः भवित्री मम सन सन्न्यस्ते सति हलभृतो मेचके वाससीव। उत पश्यामि त्वयि तटगते स्निग्ध भिन्नान्न नाभे सद्यः कृत द्विर दशनच्छेद गौरस्य तस्य शोभामद्रेः स्तमित नयन प्रेक्षणीया भवित्रीम अम सन्न्यस्ते शाति हलभृतो मेचके वासशिव। अर्थात हे मेघ हे मेघ, पीसे हुए चिकने अंजन के समान कांति वाले, तुम जब कैलाश पर्वत के तट पर पहुंचोगे तब ताजे कटे काटे हुए हाथी के दांत के टुकड़े के समान सफेद उस पर्वत की काले वस्त्र को कंधे पर धारण किए हुए बलराम के समान निश्चल नेत्रों से देखने योग्य शोभा हो जाएगी, मैं ऐसी संभावना करता हूँ। अगला श्लोक है, हित्वा तस्मिन् भुजगव भुजगवलयं शंभुना दत्तहस्ता क्रीडाशैले यदि च विचरेत पादचारेण गौरी भंगिभक्त्या विरचितवपुः स्तंभि स्तंभितान्तर्जलौघः सोपानत्वं कुरु मणितटा रोहणा याग्रयायी। अर्थात हे मेघ, उस क्रीड़ा पर्वत कैलाश पर सर्प रूपी कंकड़ों को छोड़कर शिव जी के द्वारा हाथ का सहारा दी गई पार्वती यदि पैदल विचरण करेंगी तो तुम आगे चलते हुए जल प्रवाह को अभ्यंतर में ही रोके हुए अपने शरीर को एक के ऊपर एक के क्रम से सजकर मणि तट पर चढ़ने के लिए सीढ़ी बन जाना।
अगला श्लोक है, तत्रावश्यम वलय कुलिशोद घट्टनोद गीर्णतोयम निश्यन्ति त्वाम सुरयुवतयो यंत्रधारा गृहत्वं ताभ्यो मोक्ष स्तव यदि सखे धर्म लब्धस्य न स्यात् क्रीडालोला श्रवण परुषैर्गर्जितैर्भाययेस्ताः। अर्थात हे मेघ मित्र, हे मित्र मेघ, कैलाश पर्वत में देवांगनाएं वलयों के तीक्ष्ण नोकों के प्रहार से जल उगलने वाले तुमको अवश्य फव्वारा बना डालेंगी। गर्मी में प्राप्त हुआ तुम्हारा यदि उनसे छुटकारा न हो तो खेल में आसक्त होने वाली उस देवांगनाओं को अपने श्रुति कठोर गर्जनों से डरा देना। अगला श्लोक है, हेमां भोज प्रसवी सलिलम मानसस्याददानः कुर्वन् कामं षण्मुख पट प्रीतिमयीरावतस्य धुन्वन कल्पद्रुम किसलयान्यंशुकानिव वातैर्नानाचेष्टैर्जलद ललितैर्निविशेस्तम न गेन्द्रम। अर्थात हे मेघ, तुम सुवर्ण कमलों को उत्पन्न करने वाले मान सरोवर के जल को ग्रहण करते हुए ऐरावत हाथी के जल ग्रहण के समय मुख के घूंघट का आनंद देते हुए पतले वस्त्र के समान कल्प वृक्षों के पल्लवों को अपनी हवा से झकझोरते हुए अनेक प्रकारों की चेष्टाओं से युक्त क्रीड़ाओं से उस पर्वतराज कैलाश का उपभोग करना। अब हम देखेंगे अगला श्लोक और आखिरी श्लोक। आपको लग रहा होगा कि यहाँ 67 क्यों हो गया कि 63 श्लोक है, लेकिन कहीं कहीं ऐसे दिया है कि जैसे तीसवां श्लोक है तो तीस का एक, मतलब तीस का क ख, ऐसे कई जगह ऐसे ऐसे कर दिया है, इसलिए इसमें टोटल 67 है। वैसे अगर संख्या देखी जाए तो 63 ही है। तो हम अब आखिरी श्लोक को देखकर इस क्लास को यहीं समाप्त करेंगे। अगली वीडियो हम उत्तर मेघ की बनाएंगे, तो इस श्लोक के साथ ही पूर्व मेघ समाप्त हो जाएगा। तो चलिए इस श्लोक को देख लेते हैं।
तस्योत्संगे प्रणयिन इव स्तंगादुकूलां न त्वं दृष्ट्वा न पुन पुनरलका ज्ञास्यसे कामचारिन। यावः काले वहति सलिलोद्गार मुच्चै मुच्चैर्विमाना मुक्ताजालग्रथित ग्रथितमलकम मुक्ताजालग्रथितमलकम कामिनी वाभ्रवृंदम। अर्थार्थ, इच्छा के अनुसार संचरण करने वाले हे मेघ, प्रियतम के समान उस कैलाश के ऊर्ध्व भाग में खिसकी हुई गंगा रूपी श्वेत साड़ी वाली अलका को कामिनी के समान देखकर तुम नहीं पहचानोगे, ऐसी बात नहीं। ऊँचे महलों वाली अलका जो कि वर्षा काल में जलधार को वर्षा ने, ऊँचे महलों वाली अलका जो कि वर्षा काल में जलधार को वर्षाने वाले मेघ समूह को वैसे धारण करती है जैसे कोई कामिनी मोतियों के समूह से गुम्फित केस पाशों को। फिर से देख लीजिए इसका भावार्थ। इच्छा के अनुसार संचरण करने वाले हे मेघ, प्रियतम के समान उस कैलाश के ऊर्ध्वभाग में खिसकी हुई गंगा रूपी श्वेत साड़ी वाली अलका को कामिनी के समान देखकर तुम नहीं पहचानोगे, ऐसी बात नहीं। ऊँचे महलों वाली अलका जो कि वर्षा काल में जलधार को वर्षाने वाले मेघ समूह को वैसे धारण करती है जैसे कोई कामिनी मोतियों के समूह से गुम्फित केस पाशों को। ठीक है, तो इस प्रकार महाकवि कालिदास कृते मेघदूते पूर्व मेघः समाप्त। तो यहाँ पे कालिदास के द्वारा विरचित मेघदूत का पूर्व मेघ यहीं पे समाप्त होता है। इस वीडियो को आप लोग देख लीजिएगा। मैं चाहती तो इसमें पूर्व मेघ और उत्तर मेघ दोनों का एक ही साथ ऐड कर देती, लेकिन अभी आ, मुझे लगता है कि मेघदूतम को दो पार्ट में ही देखना चाहिए, एक बार पूर्व मेघ को और एक बार उत्तर मेघ को। तो पूर्व मेघ को आप लोग देख लीजिएगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। हम TGT के आखिरी ग्रंथ को देख रहे हैं। इसके बाद हम PGT के ग्रंथों को देखेंगे, जो जो TGT में है वो तो आप यहीं से देख लेंगे। तो उसके बाद हम देखेंगे PGT के भी जितने भी ग्रंथ बचेंगे, जब मेघदूतम का उत्तर मेघ भी समाप्त हो जाएगा तो हम PGT के भी एक एक ग्रंथों को इसी प्रकार संस्कृत मूलपाठ और उसका हिंदी अनुवाद देखेंगे। और साथ साथ में व्याकरण के कुछ वीडियो तो मैंने डाल दिए हैं, उसको आप देख लीजिएगा जो रटने वाले हैं। और बाकी कुछ जो भी रह जाएगा एग्जाम के पहले पहले तक मैं सारा अपने चैनल पे अपलोड कर दूंगी। जैसा कि मैंने वादा किया था कि मैं एकदम निःशुल्क और पूरे पाठ्यक्रम की तैयारी अपने चैनल के माध्यम से करा दूंगी। आपको बस यही एक काम करना है कि मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं, और अगर आप नए हैं तो उसको ज़रूर सब्सक्राइब करें। मेरा शुल्क सिर्फ इतना ही है कि आपके माध्यम से मेरे चैनल का प्रचार प्रसार हो जाए। बाकी आप लोग आराम से पढ़िए और आप सभी को सिलेक्शन मिल जाए। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आज की क्लास को मैं यहीं समाप्त करती हूँ। मिलते हैं अगली क्लास में उत्तर मेघ के साथ। तब तक के लिए नमः संस्कृताय। धन्यवाद।